The roots of binomial equation 6x square minus 5x plus 1 equals to 0 are alpha and beta. Find the sum of their squares. मतलब क्या सर, रूट्स दिया हुआ है alpha बीटा, हमें क्या निकालना है sir, alpha square plus beta square. क्या ये बहुत आसान है? हाँ सर बहुत ही आसान है। देखो क्या क्या होता है कि six x square minus five x plus one बराबर जीरो, इसको किसके साथ कंपेयर करेंगे, a x square plus b x plus c के साथ कंपेयर करेंगे इक्वल्स टू जीरो। तो ए बराबर कितना मिल गया छः, बी बराबर कितना मिल गया माइनस फाइव, सी बराबर कितना मिल गया वन। ठीक है सर। सर हमें क्या मालूम है सर, अगर रूट्स alpha एंड बीटा है तो alpha प्लस बीटा क्या होता है sir, minus b by a, मतलब माइनस ऑफ माइनस फाइव मतलब प्लस फाइव बाई ए कितना है छः, पाँच बटा छः। और alpha बीटा के वैल्यू कितना होता है सर, alpha बीटा के वैल्यू होता है सी बाई ए, तो सी बाई ए मतलब सर वन बटा छः। ठीक है, यहाँ तक हो गया sir. Alpha square, alpha square हमें क्या निकालना है, alpha square plus beta square क्या हो जाएगा सर, alpha प्लस बीटा का whole square minus twice of alpha beta. तो alpha प्लस बीटा का होल स्क्वायर कितना हो रहा है सर, पाँच पाँच पच्चीस बटा छः चौके छत्तीस minus two into alpha beta का मतलब टू बटा सिक्स। ठीक है, alpha बीटा का मतलब एक बटा छः ना, तो यहाँ से क्या करते हैं एलसीएम कर लेते हैं सर थर्टी सिक्स, ऊपर कितना हो जाएगा सर पच्चीस तो है ही, माइनस इधर हो रहा छः चौके छत्तीस तो छः दो बारह, तो बारह माइनस करेंगे तो मतलब तेरह बटा छब्बीस is the correct answer. Option number two is the correct answer. क्या आपको समझ में आया? ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है। ये क्या कहता है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगर a x square plus b x plus c equals to zero है तो वहाँ पे उसके दो रूट्स होता है। रूट्स मतलब उसका सॉल्यूशंस दो निकलेगा, जिस सॉल्यूशन alpha एंड बीटा का वैल्यू के साम होता है माइनस बी बाई ए, जिसको हम लोग निकाल लिए फाइव बटा सिक्स, एंड उसका मल्टीप्लिकेशन ऑफ द रूट्स होता है वन बटा सिक्स, तो a alpha beta equals to one बटा सिक्स। वहीं से फार्मूला ऑफ Algebra के अप्लाई किए, alpha square plus beta square करके हम लोग निकाल लिए। ठीक है सर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।